Good morning friends, आज की इस morning update में आपका दोस्त Nizam आपके सामने फिर से हाजिर है। इस morning update के साथ साथ bitcoin के प्राइस की एक ऐसी हिस्ट्री बताऊंगा आपको जो अभी तक यूट्यूब पर मिसिंग है, किसी भी इन्फ्लुएंसर ने उस अपडेट को आप तक नहीं पहुंचाया है। मैं पहुंचाने की कोशिश करूंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगा और वो चीज़ जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं B T C U S D T की। थर्टी मिनट का चार्ट है, लेकिन हम पहले चलेंगे फोर आवर्स के चार्ट पर, थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पर इसका देखेंगे कि क्या मामला है यहाँ पर। देखो यहाँ पर मैंने ये दिखाई पड़ सकता है आपको, ये ग्रीन जोन, जो कि बार बार मैं बोल रहा हूँ कि इसका ब्रेक होना ज़रूरी है, तभी हम बोल सकते हैं कि bitcoin बुलिश है, cryptocurrency मार्केट बुलिश है। लेकिन यहाँ पर प्राइस ने इसको जाकर टेस्ट किया, इस जोन को जाकर टेस्ट किया और प्राइस नीचे धीरे धीरे आ रहा है। यानी कि प्राइस जिस तरीके से एक अप ट्रेंड में जाता है इस तरह से दिख रहा था मैं काफ़ी टाइम से, लगभग उन ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का जो लेवल था उसके बाद से अगर यहाँ से हम देखेंगे तो इस पॉइंट से प्राइस इस तरह से ऊपर जाता दिख रहा था, तो प्राइस नीचे आ रहा है, ठीक है, नीचे आ रहा है। तो अभी भी हमारे पास एक उम्मीद है प्राइस के ऊपर जाने की, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल आपको दिमाग ये ध्यान रखना है कि मार्केट अगर ऊपर जाती है तो मार्केट नीचे भी आती है। 51,200 का लेवल बार बार आप लोगों को इसलिए रिपीट करा रहा हूँ क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और bitcoin इस तरीके की हिस्ट्री पिछली, पिछले चार्ट पर दोहरा चुका है जिसमें एक बड़ी गिरावट भी हुई थी। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, <clears throat> लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे तो 20 पीरियड के नीचे और यहाँ पर 200 पीरियड के ऊपर है 4 आवर्स के चार्ट में। अब देखो यहाँ पर अच्छे समझना जो मैं समझाने की कोशिश करूँ। देखो ये एक जोन बनी थी, ये एक जोन बनी थी और अगर इस पर एक छोटा सा हम एक पैटर्न देखेंगे तो इस तरह से एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी हमको यहाँ पर नज़र आ रहा है 4 आवर्स के चार्ट पर। अभी भी ये चीज़ किसी ने नहीं पकड़ी, किसी भी इन्फ्लुएंसर ने आपको नहीं दिखाई, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियर कट एक हेड एंड शोल्डर, ये इसका शोल्डर है, ये इसका हेड है, ठीक है, और इस तरह से एक clear cut head and shoulder pattern बन रहा है जिसका ब्रेकडाउन भी हुआ है। ब्रेकडाउन होने के बाद दोस्तों दूसरी बड़ी खबर यानी, अ, बैड न्यूज़ ये बोल सकते हैं कि इसका ब्रेकडाउन हुआ इस तरह से और उसके बाद प्राइस ने जाकर ऊपर इसी लेवल को रिटेस्ट किया। यानी कि अगर यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न को हम लगाते हैं तो, अ, सबसे पहले हमें यहाँ पर देखना होगा हेड एंड शोल्डर पैटर्न को। ये देखिए यहाँ से हमने, अ, हेड एंड शोल्डर पैटर्न लिया और इस पॉइंट से रखा और यहाँ से हम इसको ड्रैग करके ऊपर ले गए, इस तरह से नीचे आए और ये बन गया हमारा हेड और ये हुआ इसका ये देखिए यहाँ पर ये हुआ लगभग इसका क्लोजिंग प्राइस हम लेते हैं, ये देखो, ठीक है। तो इस तरह से ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हुआ और उसके बाद प्राइस ने देखा होगा आपने कि प्राइस ने इसको तोड़ा। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एक मिनट इसको ठीक करते हैं थोड़ा सा, ये देखिए यहाँ पर आप देखोगे तो ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न आपको क्लियर कट यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। तो अगर हम बात करेंगे इसकी कि तो इसका ब्रेकडाउन हुआ है, प्राइस ने जाकर इसको टेस्ट किया है, तो प्राइस क्या फिर नीचे गिरेगा, तो इस पर बात करेंगे। थर्टी मिनट का चार्ट आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो ये न, ये हो गई एक बात। यहाँ पर ये हेड एंड शोल्डर, मेरा मेन मकसद आपको हेड एंड शोल्डर पैटर्न नहीं दिखाना है, क्योंकि इस तरीके के हेड एंड शोल्डर पैटर्न ज़्यादातर बनते हैं टॉप्स पर और प्राइस नीचे भी गिरता है। बॉटम पर बनते हैं इनवर्स हेड एंड शोल्डर तो प्राइस ऊपर जाता है, और टॉप पर जब सिर्फ हेड एंड शोल्डर बनता है तो वो एक बेरिश पैटर्न होता है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर हम देखेंगे प्राइस ने ब्रेकडाउन किया है, प्राइस फिर एक रेंज में आया है। जिस तरीके की रेंज में कल था, मैंने आपको वीडियो दिया था कि आज के दिन मार्केट बेरिश हो सकती है, प्राइस नीचे गिर सकता है, तो आपने देखा था कि जो लेवल मैंने दिया था forty six thousand four hundred या सेवन हंड्रेड का, तो उसको जाकर प्राइस ने बखूबी टेस्ट किया जाकर और उसी के ऊपर प्राइस जिस लेवल को तोड़ कर आया है उसी के लेवल में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो अगर हम चलते हैं थर्टी मिनट के चार्ट पर तो समझते हैं कि आज के दिन का मार्केट का सिनेरियो क्या होगा। और वीडियो को दोस्तों फिर बोल देता हूँ कि पूरा देखना, क्योंकि वीडियो के जो आगे मैं बताने जाऊँ बताऊँगा आपको तो आपको समझ में आएगा कि मैं जो चीज़ बता रहा हूँ वो चीज़ अगर रिपीट हो रही है, अगर हो रहा है ऐसा, तो फिर एक प्राइस में बहुत बड़ा क्रैश भी देखने को मिल सकता है, अच्छा खासा डाउन मूवमेंट देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ मिल सकता है, ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, क्योंकि अभी भी फोर हंड्रेड, फोर्थ आवर्स के टाइम फ्रेम पर हम 200 पीरियड मूविंग एवरेज के ऊपर हैं। देखो कल प्राइस ने क्या किया था कि जब कल जो मैंने आपको पैटर्न बना के दिया था वो मैंने पैटर्न हटा दिया। इस पॉइंट से प्राइस ज़बरदस्त तरीके से गिरा है और गिरने के बाद एक साइडवेज कंडीशन में ट्रेड कर रहा है। तो अगर हम इसको फिर से देखेंगे दोस्तों, फिर से एक बुल बियर फ्लैग हमको दिखाई पड़ेगा जो मैंने आपको कल के दिन दिखाया था। कल के दिन मैंने कुछ इस तरह का आपको बियर फ्लैग दिखाया था, ठीक है। और प्राइस ने इसको ब्रेक करके नीचे आया, यही लेवल मैंने आपको दिया था, तो एग्जैक्ट जाकर उसको हिट किया। उसको तोड़ने में दिक्कत हो रही है। देखो ये 46,400 का जो लेवल है, 500 का, ये थोड़ा सा जब तक हम इसके ऊपर हैं, जब तक कि हम अपने आप को पूरी तरीके से बेरिश नहीं बोल सकते हैं 4 आवर्स के चार्ट पर। अब यहाँ पर दोस्तों अगर देखो ये इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो इस रेंज के बाहर आएगा तो ही हमें यहाँ पर ट्रेड लेना होगा, क्योंकि रूल्स यही कहता है। अब इस जोन के ऊपर अगर हम यहाँ पर प्राइस forty seven thousand six hundred को ब्रेक करता है तो 48,000 दिखाएगा, जो इस जोन का ऊपरी लेवल है, ठीक है। इस जोन को अगर ब्रेक कर गया, ये चैनल अगर ऊपर की ओर ब्रेक कर गया तो यहाँ पर हमें 48,900 के आसपास प्राइस दिखेगा। बाकी ऊपर के लेवल 50,400 और 51,200।
टू हंड्रेड, ये इसके आगे के लेवल हैं ऊपर के। और यहाँ पर अगर दूसरी बात यहाँ पर हम करते हैं, क्योंकि मार्केट तो थर्टी मिनट पर बेयरिश दिखाई पड़ रही है, क्यों दिखाई पड़ रही है कि 200 पीरियड के नीचे आया, यहाँ पर क्रॉसओवर बना, प्राइस ने जाकर रिटेस्ट किया, रिटेस्ट करने के बाद एक बड़ी गिरावट की, बड़ी गिरावट करने के बाद इस तरीके से एक बेयर फ्लैग में आ गया है। अगर यहाँ पर इसका ब्रेकडाउन होता है, यानी ब्रेकडाउन होने के लिए दोस्तों forty six thousand four hundred seventy five, यानी कल जहाँ पर बार बार टेस्ट कर रहा था प्राइस उस तक गया और उसको तोड़ा, तो हमारे पास पहला लेवल होगा forty five thousand four hundred और नीचे का भी एक लेवल है फोर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है। हालांकि उसके नीचे के बात अभी हम बाद में करेंगे, फ़िलहाल अभी यहाँ पर हमें जो आज के लेवल देखने हैं तो वो यहाँ पर मैंने आपको बता दिए। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि देखो मैं, मैं यहाँ पर सजेशन यही करूँगा, एडवाइस यही करूँगा, वीडियो का कंक्लूजन, आज की जो डेली अपडेट है उसका कंक्लूजन यही है कि प्राइस को इस चैनल का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने देना जिसमें ट्रेड कर रहा है प्राइस, ठीक है। देखो कितनी नैरो रेंज यहाँ पर बनी हुई है, काफ़ी टाइम से बनी हुई है। और कल जब मार्केट सुबह के वक्त गिरी थी तो उसके बाद से ही अगर हम देखेंगे, कल जो मैंने अपडेट की थी उसके बाद से उस पॉइंट को टच करने के बाद प्राइस लगातार उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। और ये रेंज दोस्तों है forty six thousand four hundred से लेकर forty seven thousand six hundred twenty five. देखो प्राइस अभी थोड़ी देर पहले ऊपर तक गया था और नीचे आने की तैयारी कर रहा है, यानी कि इस जोन तक आने की तैयारी कर रहा है। अभी देखेंगे तो प्राइस forty six thousand seven hundred के आसपास है, प्राइस forty six thousand four hundred five hundred के आसपास जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर हमें इसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर ही ट्रेड लेना है, ये ध्यान से अच्छी तरीके से समझ लो। अगर ऊपर के साइड ब्रेक होता है तो हमें बुल बुलिश होने के लिए इस जोन को ब्रेक करना ज़रूरी होगा, यानी फोर्टी एट थाउजेंड का लेवल ब्रेक होना ज़रूरी है। लेकिन जिस तरीके से कंडीशन है तो वो कंडीशन यही है कि सेवेंटी परसेंट चांस है कि मार्केट आज के दिन भी गिर सकती है। तो अब चलते हैं वो ज़रूरी बात की तरफ जिसके लिए मैंने वीडियो पे लिखा है कि क्या मार्केट क्रैश होने वाली है, उसको समझेंगे। तो वीडियो बने रहना, पूरा देखना, ध्यान से देखना, बहुत काम की अपडेट है। तो दोस्तों मैं आपको ले आया हूँ B T C U S D, U S D के चार्ट पे। हालांकि ये चीज़ आप यूएसडीटी के पेयर में भी देख ले देख सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं आपको B T C U S D के चार्ट पर लाया हूँ। दोनों ही सेम होता है, थोड़ा सा रेट का डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे डेली चार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर समझो कि प्राइस ने एक ऑल टाइम हाई लगाया, बीटीसी ने एक ऑल टाइम हाई लगाया लगभग सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक। प्राइस वहाँ से धीरे धीरे नीचे आया और नीचे आने के बाद एक डबल बॉटम को क्रिएट करके प्राइस ऊपर के साइड निकला। ये पॉइंट दोस्तों जो है ये मैं आपको बता देता हूँ कि एक फिबोनाची एक टूल होता है जिसका 61.8% का रेशियो होता है, जो कि गोल्डन लेवल बोला जाता है। अगर स्क्रिप्ट नीचे की तरफ आ रही होती है तो जाकर उसको रिटेस्ट यानी ऊपर के साइड करेक्शन करती है। अगर ये, अगर हम इसको डाउन ट्रेंड बोलेंगे तो यहाँ पर इतना जाके ये करेक्शन लेवल है, लेकिन अगर इसको पार करके ऊपर निकल जाती है तो फिर ये यहाँ पर ये बोला जाता है कि ट्रेंड चेंज हो गया।
ठीक है, तो यहाँ पर ये जो लेवल है, यहाँ पर ये जो ये आपको ये लेवल दिखाई पड़ रहा है, तो ये लगभग यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड, बल्कि फिफ्टी थाउजेंड से भी ज़्यादा का प्राइस हिट करके आ गया था। तो ये एग्जैक्ट जो लेवल बन रहा है यहाँ पर, ये बन रहा है फिबोनाची का 61.8 का लेवल। तो यहाँ पर ये गोल्डन लेवल भी बोला जाता है। अगर इसको प्राइस तोड़ता है तो वो गोल्डन लेवल होता है कि प्राइस गोल्डन लेवल को तोड़कर ऊपर चला गया और काफ़ी ऊपर चला गया। ठीक है, तो बार बार मैं आपको इसीलिए बोल रहा हूँ कि 51,200 का लेवल ब्रेक होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि चार्ट की पिछली हिस्ट्री को देखते हैं, क्योंकि चार्ट जब भी आगे जो चलता है वो पिछली हिस्ट्री को देखकर चलता है। अब अगर यहाँ पर हम बात करते हैं इसके प्रीवियस बुल रन की, अभी के बुल रन में इसने sixty five, sixty five thousand का हाई लगाया, यहाँ पर प्राइस गिरा लगभग 29,000 की जोन में आया, प्राइस ने ऊपर जाकर करेक्शन किया। यानी कि अगर इसको डाउन ट्रेंड माना जाएगा तो ये करेक्शन है। अगर करेक्शन की बात करोगे तो प्राइस देखोगे तो 200 पीरियड के थोड़ा सा ऊपर गया है। ठीक है, देखो यहाँ पर 200 पीरियड के यहाँ पर कुछ चीज़ें गड़बड़ हैं। अगर यहाँ पर हम, अ, 200 के पीरियड के ऊपर जो पहली वेव बनी थी, अगर हम उसको यहाँ पर उसका हाई मार्क करते हैं, ठीक है, तो हम देखेंगे तो उसका हाई ब्रेक हुआ लेकिन फेक आउट हुआ था। यहाँ पर प्राइस के नीचे आ गया। अब यहाँ पर दोस्तों दूसरा हाई जो क्रिएट हुआ, यानी कि ये, ये देखो, ये जो दूसरा हाई क्रिएट हुआ, यानी कि एक हाई ये क्रिएट हुआ था और एक हाई ये क्रिएट हुआ। तो अब प्राइस को क्या करना है, अब इसके ऊपर अगर जाना होगा तो एक बच्चा भी बता देगा कि हाँ भाई 51,000 का लेवल ब्रेक होगा तो मार्केट ऊपर जाएगी, अदरवाइज़ यहाँ से मार्केट ने अपने थोड़ा सा रुझान देना शुरू कर दिया है कि बेयर बेयरिश होना शुरू हो गई है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अभी भी हम 200 पीरियड का सपोर्ट है। जैसा कि मैंने आपसे बोला ना कि 46,500 के ऊपर जब तक हम हैं, जब तक के हम बोल सकते हैं अपने आप को कि हम बुलिश हैं। लेकिन ये मत सोचना कि प्राइस अगर यहाँ से डंप करेगा तो अचानक से डंप करने लगेगा, करेगा धीरे धीरे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल ये हो गई इस, अ, 2020 और 2021 के बुल रन की बात कि 2021 तक जो बुल रन बना उसके बाद प्राइस ने 65,000 का हाई लगाने के बाद 29,000 का लो लगाया और उसके बाद करेक्शन किया, प्राइस ने ऊपर गया। प्राइस 61 के गोल्डन रेशियो को टेस्ट करने के बाद थोड़ा सा बेरिश हो रहा है। यहाँ पर बेरिश नहीं है पूरी तरीके से अभी मार्केट। मार्केट इस जोन को अगर 51,000 को तोड़ने की ताकत अभी भी रखती है, अगर तोड़ती है इसको और इस तरह से आकर रिटेस्ट करती है तो इस तरह से हम ऊपर चलेंगे और ये पिछला ऑल टाइम हाई को भी तोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पर जो चार्ट की बैक हिस्ट्री है पिछले, अ, बुल रन की, उसको देखेंगे तो थोड़ा सा हमारे दिल में डर पैदा हो सकता है, लेकिन डरने का नहीं, क्योंकि मार्केट में अगर ओखली में सर दे दिया है, मार्केट एक ओखली है और इस पर जो आपको लॉसेज वगैरह होते हैं, आपको इस पर सर्वाइव करना होता है। प्रॉफिट अगर होता है तो लॉस भी होता है, ठीक है। और ओखली में सर दे दिया तो फिर मूसल से क्या डरना मेरे भाई। चलो चलते हैं थोड़ा सा बैक साइड और वहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं।
वीडियो पर बने रहना, वीडियो पे बहुत काम की जानकारी देता हूँ, ऐसी ऐसी जानकारी दोस्तों मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ जो आपको बाद में मिलती है, लेकिन मेरी तरफ से पहले मिल जाती है, क्योंकि अभी मार्केट में सभी लोग गाना गा रहे थे। जब 29,000 के आसपास मार्केट थी तो सब बोल रहे थे कि सपोर्ट को तोड़ के मार्केट 25,000 चली जाएगी, 20,000 चली जाएगी, कोई 15,000 तक प्रिडिक्ट कर रहा था। लेकिन वहाँ पर दोस्तों कुछ ही लोग ऐसे थे जो बोल रहे थे मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, उन लोगों में से एक मैं भी था, ये आप सबने देखा होगा। और अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो देख सकते हैं कि इस, अगर हम इसको यहाँ पर ये जो हाई है इसको हम यहाँ पर लगाते हैं, ये देखो इस तरह से हमने इसको लगाया तो ये लेवल क्या आया 13,850, लगभग 14,000 का हाई था, मुझे अच्छी तरीके से याद है। और इसके प्रीवियस बुल रन का जो हाई था, देखो मैं पीछे से दिखाता हूँ आपको, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पर पेशेंस दिखाने होंगे। ये देखो ये हाई था दोस्तों लगभग नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास, ठीक है। ये देखो यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड का आ रहा है, हम इसको राउंड फिगर में ट्वेंटी थाउजेंड मान रहे हैं। इसका कलर अलग कर लेते हैं, येलो कर लेते हैं, आप समझना बात को मेरी। देखो ये प्रीवियस बुल रन था 2017-2018 का, ठीक है। प्राइस ने एक ऑल टाइम हाई को टेस्ट किया था, एक ऑल टाइम हाई जाके बनाया था लगभग ट्वेंटी थाउजेंड का, यानी वो नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास था, nineteen thousand six hundred sixty six का था, मुझे याद है अच्छी तरीके से। उसके बाद मार्केट क्रैश कर गई थी नीचे, मार्केट क्रैश करी थी तो काफ़ी ज़्यादा क्रैश करी थी और मार्केट लगभग यहाँ पर आ गई थी 3136, एक बड़ी गिरावट की थी। फिर प्राइस ने यहाँ से अपने आप को ऊपर के साइड चलना स्टार्ट किया था, थर्टी, थर्टीन थाउजेंड या फोर्टीन थाउजेंड तक, फोर्टीन थाउजेंड तक आई थिंक पहुँची थी मार्केट यहाँ पे। तो यहाँ पर जब इस टॉप को, जैसे कि अभी 2021 में पैंसठ हज़ार का टॉप लगा, उनतीस हज़ार तक मार्केट गई। यहाँ पर आप देखोगे मार्केट उन्नीस हज़ार समथिंग गई और थ्री हज़ार, थ्री थाउजेंड समथिंग यहाँ पर आई, ठीक। उसके बाद मार्केट ने ये करेक्शन ही बोला जाएगा। तो मार्केट यहाँ से उसके बाद गिरी वापस thirty eight hundred U S dollar तक, जो अभी पिछले 2020 में मार्च में आपने देखा होगा। तो इसका कहने का मतलब क्या, देखो ये लेवल भी जब मार्केट इस तरह से गिरी थी और ऊपर गई थी तो ये करेक्शन बोला जाएगा। और यहाँ पर जो लेवल था वो फिबोनाची टूल्स का 61.8 का लेवल था। यहाँ पर मैं टूल भी आपको लगाकर दिखा देता हूँ ताकि आपको किसी भी तरीके की दुई यहाँ पर मैं ये देखो, ये आप देखेंगे तो ये देखो, ये जो वाइट कलर में आपको दिख रहा है ये 61.8 का लेवल है और ये एग्जैक्ट इसको हिट करके प्राइस नीचे आ गया और 3800 तक चला गया। अब चलते हैं, देखो ये वहाँ पर इस तरीके की चीज़ कर चुका था। अब यहाँ पर क्या किया इसने, यहाँ पर देखो ये यहाँ पर 65,000 का हाई बना, ठीक है। टूल को लगाते हैं, जो ये वीडियो पूरा देख लेगा दोस्तों उसके सामने काफ़ी तस्वीर साफ़ हो जाएगी। बाकी जो स्किप करने वाले लोग हैं वो तो अपनी जिम्मेदार खुद ही हैं। अब देखो वाइट कलर की लाइन जो है 61.8 का गोल्डन लेवल है। प्राइस ने जाकर इतना गिरने के बाद, यहाँ से इतना गिरने के बाद प्राइस ने जाकर टेस्ट किया इसको और टेस्ट करके नीचे आने की तैयारी कर रहा है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी कि 51,200 ब्रेक होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ हम नीचे आ जाएंगे। अभी मार्केट में इतना ज़्यादा बेरिश मामला नहीं बना है, धीरे धीरे बेरिश कंडीशंस पैदा हो रही हैं। अगर देखो फिर मैं यहाँ पर कंक्लूजन के तौर पर यही बताता हूँ आपको वीडियो के कि fifty one two, fifty one thousand two hundred अगर ब्रेक नहीं हुआ, यहाँ से हम लगातार नीचे गिरते रहे तो मे भी हम जैसे कि पिछले साल गिरावट हुई थी पिछले बुल रन में, तो उस तरीके की गिरावट हो सकती है। और बाकी नीचे के लेवल आपको दिखाती चली जाएगी मार्केट 42,000 से 37,000, 28,000 तक, अगर ऐसा होता है, ठीक है। अभी हम 46,500 तक या 47,000 के ऊपर रहें या 45 था, अगर 42,000 के ऊपर भी जब तक हम हैं, जब तक हम अपने आप को बेयर नहीं बोल सकते। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको समझना होगा। यहाँ पर बहुत काम की जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कराई। यहाँ पर मैं किसी से ये नहीं बोल रहा हूँ कि मार्केट गिरने वाली है, लेकिन मार्केट अपने आप को दिखा रही है, तो यहाँ पर हमारा समझना ज़रूरी है, हमें सेफ साइड यहाँ पर चलना होगा। अभी भी डेली चार्ट पर प्राइस 200 पीरियड का सपोर्ट ले रहा है अच्छे से, और यहाँ पर इस तरीके का मामला बना है, ये हाई टूटेगा तो यानी कि 51,200, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही बता रहा हूँ आपको, ये टूटेगा हम बुलिश हो जाएंगे। ये नहीं टूटा, मार्केट जिस तरीके से नीचे घूमी और नीचे आती चली गई तो हम बेरिश हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ऑनेस्ट अपडेट थी, बिना किसी मतलब इसके कि हंड्रेड एक्स हो जाएगा और टू हंड्रेड एक्स हो जाएगा तो वो बेकार की बात है। यहाँ पर ये ऑनेस्ट अपडेट थी। तो चलो दोस्तों मुझको इजाज़त दो, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ इसी तरीके की किसी यूनिक कंटेंट के साथ जो किसी ने भी आपको ना दिया होगा। जब तक के लिए इजाज़त दो, इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।